हेलो नमस्कार। Find three consecutive multiples of eleven whose sum is three sixty three. तो बच्चों देखिए, यहाँ पे बिल्कुल आसान तरीके से हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। हमारा उद्देश्य आपके लिए चीज़ें आसान बने। तो हम क्या करेंगे, यहाँ लिख देंगे three let consecutive multiples of eleven. गणित में हमेशा जब भी आप ऐसा कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करें तो अपना बेसिक काम है लें कि मल्टीपल्स इलेवन का मतलब क्या है, यानी आपका जैसे तो हम एक एग्जांपल के रूप में समझे तो इलेवन मल्टीप्लाई जैसे आपका टू, उसके अगला कौन होगा जैसे इलेवन मल्टीप्लाई थ्री, इसके अगला कौन सा होगा eleven multiply four, two three four, ये आपके इसके कंसेक्यूटिव बन जाएंगे। ठीक है, ऐसा आपका बनेगा। तो अब ये हमें पता नहीं है कि एग्जैक्ट, तो हम इसके जगह क्या लेते हैं बच्चों, जैसे अपना कंसेक्यूटिव थ्री नंबर लेना होता तो हम क्या लेते हैं, ये लेते हैं। देखिए एक्स लेते हैं, एक्स माइनस वन लेते हैं और एक्स प्लस वन लेते हैं। अब यहाँ हमें क्या चाहिए, मल्टीपल ऑफ इलेवन चाहिए। तो मल्टीपल यानी इसके साथ क्या आ जाएगा आपका इलेवन आ जाएगा। जैसे ए मल्टीपल ऑफ एट बोला जाता तो आप क्या लिख देंगे, साथ में एट लिख देते हैं। ओके, बस यही बात समझना है। ये बात समझ आ गया मतलब आपके लिए क्वेश्चन आसानी से हल हो जाएगा। हल हो जाएगा ना? यस, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बच्चों, ये आप बहुत जगह कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। अब देखिए क्या करते हैं हम, इसमें गिवन क्या है हमें, इनका सम दे रखा है, कितना है थ्री सिक्सटी थ्री है, तो इनका सम कर देते हैं। इलेवन का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, इलेवन गुणा एक्स इलेवन एक्स, इलेवन गुणा वन कितना आ गया इलेवन, और ये थ्री सिक्सटी थ्री, ये माइनस है और ये प्लस है, कैंसिल हो गया। Eleven x eleven x eleven x कितना थ्री टाइम है, कितना हो गया आपका थर्टी थ्री एक्स हो गया, इक्वल टू कितना है थ्री सिक्सटी थ्री। अब इस एक्स चाहिए हमें, तो इस थर्टी थ्री को हटाना पड़ेगा, तो क्या कर देते हैं थर्टी थ्री का यहाँ डिवाइड कर देंगे, तो दूसरी साइड भी हमें थर्टी थ्री का डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ थर्टी थ्री से थर्टी थ्री कैंसिल हो गया, एक्स आ गया। यहाँ पे थर्टी थ्री का डिवाइड किया तो कितना आपका इलेवन आ गया, यानी एक्स का वैल्यू आपको कितना मिल चुका है इलेवन मिल चुका है। जहाँ एक्स दिखाई दे रहा वहाँ क्या रख देंगे इलेवन रख देंगे। तो हेंस आपके नंबर क्या आ गए बच्चों, एक्स की जगह इलेवन रख देना है।
एक्स सॉरी एक्स की जगह इलेवन, ओके प्लस वन आ गया। यहाँ कितना आ गया, eleven multiply eleven minus one, eleven minus one कितना बनेगा टेन, यानी ये कितना eleven multiply eleven one twenty one, eleven multiply twelve कितना two three one, one thirty two. तो इस तरीके से ये आपका answer आ गया। अब हम इनका सम करके चेक कर लेंगे, क्या इनका सम आ रहा है इतना, इसका यदि इनका सम इतना आ रहा है इसका मतलब हमारा answer बिल्कुल एकदम राइट है। ओके।